आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके Redmi या फिर Mi के फ़ोन में आपको प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ पर आपके फ़ोन में Automatic Silent Mode ऑन हो जाता है, तो प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर silent mode automatically on problem को ठीक करने के लिए आपको नोटिफिकेशन पैनल को ओपन करना है और यहाँ पर चेक करना है अगर आपके फ़ोन में डीएनडी मोड यहाँ पर आप ऑन करते हैं तो नोटिफिकेशन या फिर कॉल आने पर आपका फ़ोन यहाँ पर साउंड नहीं करता है, यानी कि एक तरह से आपका फ़ोन साइलेंट हो जाता है, तो आप इसे बंद रखिए। अब उसके बाद अपने फ़ोन में जाना है आपको सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करके एक ऑप्शन आएगा ऐप्स, ऐप्स पर क्लिक करिए। उसके बाद मैनेज ऐप्स पर क्लिक करिए। उसके बाद आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशन यहाँ पर आ जाएंगे। अब आपको नीचे स्क्रॉल करके मिलेगा सेटिंग्स, यहाँ पर सेटिंग्स को सर्च करिए या फिर आप ऊपर टाइप करके सर्च कर सकते हैं। और उसके बाद सेटिंग्स पर क्लिक करिए, एक ऑप्शन आएगा फोर्स स्टॉप, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद ओके करिए। स्टोरेज का एक ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके ओके करिए। और ये प्रोसेस करने के बाद आपको अपने फ़ोन को बंद करके चालू करना है। पावर बटन को प्रेस करके रखेंगे तो रीबूट का एक ऑप्शन आ जाएगा और इस पर क्लिक करके आपका फ़ोन रीस्टार्ट हो जाएगा, यानी कि रीबूट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अब आपका फ़ोन Automatically Silent Mode पर नहीं जाएगा। अगर उसके बाद भी प्रॉब्लम आ रही है तो आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर पर अपने फ़ोन को चेक करा लेना है या फिर किसी मोबाइल शॉप पर आप दिखा सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।